हेलो एवरिबरन टूड़े बीबिल सॉल्ट फ्रम कोर्शन नंबर एक्टीन ऑप एक्सरसाइज नाइन एक्लास एर्थ आरेस अग्रवाल मैथ इससे पहले वीडियो में बन्टू सेविंटीन तक के कोर्शन कम्प्लीट हो चुके हैं तो आज एक्टिन करते हैं और बाकी जो बचाए हो जिंक है तो फाइंट परसेंट में से अगर हम 40 और 32 सब्टेट करते हैं तो परसंटेज निकाएगा जिंक का है ना चली करते हैं तो amount of copper in alloy is given 40% amount of nickel in alloy is given 32% and rest is zinc तो rest का मतला 100 में से इन दोनों को सब्टेट करते हैं तो amount निकलाएगा जिंक तो first we will find the amount of zinc in percentage percentage में निकालने तो amount of zinc in alloy क्या होगा 100 में से इन दोनों किसम को सब्टेट करते हैं तो it is equal amount of zinc in 1 kg alloy तो कितना होगा 1 kg का मतलब 1 kg alloy means 1000 ग्राम अब जिंक कितना है 28% यानि कि हमें 1000 का 28 निकलना है जिंक के करको लगा दिया जिंक में सीवता है लिए न तो लिखो amount of zinc amount of zinc in 1 kg alloy क्या होगा 28% of 1000 ग्राम 28 into 1000 अपान 100 2 0 से 2 0 कैंसेल 280 ग्राम बस यह आंसर हो गया इतना सवाल था यह तो समन्मा गया इसमें एक alloy है उसमें हमें 40% कॉपर दे रखा है 32% निकल बाकी जो कुछ बचा है वो है zinc rest is the zinc तो zinc percentage में क्या होगा 100-40-32 तो यह आगे 28% तो एक किलो में पूछा है इनकी 1 kg का 28% निकालना है 1 kg को अमने ग्राम में कर लिया तो amount of zinc in 1 kg alloy will be 280 ग्राम ना question number 19 listen carefully question 19 is valence diet should contain 12% of protein amount of protein कितना होची यह वेलन्स डाइट में इधे रखा है amount of protein protein हाँ in balance diet यह वो दी लिख रहा है बस ऐसे लिख रहा हूँ amount of protein होना चीए 12% और आगे दे रखा है 25% of fat amount of fat in diet balance diet में amount of fat percentage में दी रखा है 25% and 63% of carbohydrate amount of carbohydrate in balance diet amount of carbohydrate कितना है 63% कितना है 63% तो कॉस्टन दबार सुन लो balance diet should contain 12% protein 25% fat and 63% of carbohydrate इफ एचाइल्ड नीट्स तू हन्ड तू थाज़न्ड शिक्स हन्ड कैलोरीज in his food daily तो find the calorie the amount of each of these in his daily food उसे कुल 2000 टोटल कैलोरी कितनी चाहिए चलो वह भी लिख देता हूँ है टोटल कैलोरी है इसको कहां गया चाइल्ड नीट 2600 तो टोटल कैलोरीज नीट 2600 कैलोरीज तो हमें बताना है उसको कितना protein लेना है कितना कारोईडरिट लेना है और कितना fats लेना है तो चली करते हैं तो सबसे पहले protein निकाल लो protein कितनी कैलो लेगा टोटल एमांट कितना है 2600 और उसका कितना हुआ है 12% तो लिखो एमांट अफ प्रोटीन 12% अफ 2600 तो 12 इंटू 2600 अपॉन 102 जीरो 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 कैंसिल 12 सिक्जा 72 कैरीज 7 12 तो 24 और 7 31 तो 312 कैलोरीज तो बुलेगा प्रोटीन्स समझ्मा गया है ना केरीज को सॉट में सी यह लिखके छोड़ सकते हो अब लिखो फैट फैट कितनी के लिखो लेगा तो एमांट अफ फैट्स कितना है 25 परसेंट तैनकी 2600 का 25 परसेंट निकालो 25 परसेंट अफ 2600 यह कितना हो गया 25 परसेंट यह लिखके छोड़ दे रहा हूं फिर है कार्व हाइड्रेट्स तो एमांट अफ कार्व हाइड्रेट्स कितना है 63 परसेंट दे रखा है 63 परसेंट है 2400 का 2600 का 63 परसेंट निकालने 2600 का तो इसको मल्टिपिल करेंट मैं करता हूं तो यह हो जाएगा क्या है 63 इंटू 26 चलो यहां कर दे रहा हूं 63 इंटू 26 63 जा 18 कैरी 1 66 जा 36 27 62 3 जा 126 8 613 25 1538 साच आहांसे लगेगा 2636 37 37 1638 1638 कैलोरी यानि कि वो प्रोटीन लेगा 312 कैलोरी 650 कैलोरी फैट्स और कारोईड्रेट इन सबको एड कर लोगे 26 कैलोरी आ जाएगा 2600 ओके सम्झमा आगे ना नाव नेस्ट कोर्शन नम्मर 20 एंदा कोर्शन 20 इस गन पावडर कंटें 75% नाइट्री नाइट्री होता हो कुछ हो हुई या तो लिख लो एमांट आप नाइट्री दे रखा इसमें 75% एंद 10% सल्फर सल्फर कितना दे रखा है मैं 10% गन पावडर है उसमें इतने परशन नाइट्री इतना परशन सल्फर बस इतना है दो चीज़े रखी है तो find the amount of गन पावडर which carries 9 kg नाइट्री तो amount of which equal 9 kg ओके तो इसका percentage का मत्तब क्या होता है इसमेजो अगर 75 kg नाइट्री है और 10% सल्फर है तो 85 हुआ 15% कुछ और भी होना चाहिए गन पावडर contain तो अगर 75 kg नाइट्री है तो percentage का मत्ना 100% 100% गन पावडर है तो हम केजीओ मालने तो 100 kg गन पावडर है तो 75 kg नाइट्री है और 10% सल्फर है आम यह दे रखा है कि 9 kg यह दे रखा है नाइट्री होता हो कुछ पी है यह दो सकता है नाइट्री है 9 kg तो बताना है गन पावडर कितना है और उसके आगे कुछ कह रहा है साथ वाट एमांट अब गन पावडर विट कंटेन 2.5 kg सल्फर इसी भी इस पर है तो देखो उसका हो जब 75 kg कर लेते हैं सिंस 75 kg इस नाइट्री देन गन पावडर इस 100 kg ओके बास समय रहे हैं DER पावडर तो जानती है आप तो 1 kg अगार होता तो गन पावडर कितना होता 100 upon 75 kg अब कितना दे रखा है 9 kg तो 9 kg बेने कालो therefore if 9 kg is nitrate then the gun powder is 100 into 9 इस जानती हो आप लिखना 75 25 से हमने कैंसल का 25 3 जा 25 4 जा 3 से 3 वार कैंसल 3 4 जा 12 यानि की टोटल gun powder कितना होता 12 kg कब होगा 9 kg नाइट्रेट है एक अंसर तो यह आ गया 12 kg अब शल्फर दे रखा है तो शल्फर पी लो जब 10 kg sulfur है तो gun powder का amount कितना है 100 kg तो लिखते नाइस्ट 100 kg तो 100 में 10% sulfur है दूसरे सब्द में अगर 10 kg सल्फर है नाइट्री है तो 100 kg का है gun powder वो यह उजम कर रहे है 10 kg सल्फर है तो gun powder 100 kg अगर 1 kg होता 1 kg sulfur then the gun powder will be 100 upon 10 kg है कितना sulfur दे रखा है 2.5 kg 2.5 kg 2.5 kg is the sulfur then gun powder will be 100 into 2.5 upon 10 0 से 0 10 का 25 में करेंगे तो point से देसी महड़े था 25 आ गया gun powder कितना होगा 25 kg तो answer अगे जब nitrate 9 kg है तब gun powder 12 kg है और जब sulfur 2 kg है तो gun powder होगा 25 kg now question number 21 question यह divide 7,000 रुपीज हमें total 7,000 को divide करना है A, B and C such that A gets 50% of what V gets A का amount B का 50% है B अगर 100 मान हाइड करता है तो A करता है 50 रुपीज है B का जो भी है and V gets 50% of what C gets यानि की C का independent है question सब्सक्राइब B, C का हाप लेता है और A, B का भी हाप लेता है तो इसको करने के दो तरीके हैं या तो आप percentage C कर सकते हो सीधा सीधा C का मान लेते हैं X percent तो इसका भी जाएगा X by 2% 50% of X और उसका रहे जाएगा 50% का 50% of X और T9 का divide कर देंगे हम इसको 7000 मतलब समझो A का जो divide percentage है कितना है 50% का होता है हाप B के और B का जो relation है हाप C के 50% का होता है हाप 50% क्या होता है 100 से divide तो दो तरीके है simple तरीका या तो ratio में convert कर लो A to B to C निकाल सकते हम और फिर divide कर दो दूसरा तरीका इसमें C क्या है independent तो हमने C का मान लिया C का part है X rupees है ना तो B का कितना होगा X by 2 और A का होगा ठीक है ना ऐसी कर देते है Let the share of A Sorry C किसको मांगते है जो independent हो Let the share of C is Rs.X ओके तो share of B क्या होगा So share of V यह दे रखा है 50 percent of C तो क्या होगा डारेक्ट लिख दूँ 50 into C 50 percent करता है 1 by 2 होता है 50 से कड़ गया चलो अब यहां लग देते है C upon 2 और C का share कितना है X C की value यहां रख देते है C की जागे S लिख लो है X upon 2 clear अब share of A क्या है share of A है 50 percent of B जो भी B का share 50 percent 50 upon 100 into B का share कितना है X upon 2 फिर यह 50 से cancel हो गया according to question जो हमने distribute करा A B C को उसका sum X plus 2 का divide form 2 times 2 into X 4 का divide form 1 times 1 into X X 7004 2617 7 X की value आ गई 7000 into cross multiplication 4 7 से 7 cancel 1000 बार X की value आ गई 4000 X किसका share था share of C C का share तो निकला है या A share भी लिए सकते है वो easy पढ़ा था share of A is X upon 4 X की value क्या है 4000 upon 4 तो कितना आ गया रुपी लास्ट में तीनों का add करके दिखाऊंगो 7000 आएगा मैं ऐसे खाता ऐसे लिए सकते है B is share B का share share of A की जाएगा A share लिख सकते है B का share कितना है X by 2 X की value 4000 upon 2 तो कितना हो गई है 2000 रुपीज अब बाकी तीसरे का निकालने का तरीक बहुत निकली आया है C का तो X है 4000 नहीं रखा जी रहा X की value है ना तो C share is Rs. 4000 चेक को रों इन तीनों का सम 7000 आना चाहिए 4 to 6 on 7000 यानि की हमारा solution सही है answer कोई चेक करने की जरुवत नहीं है clear okay now second last question question number 22 and the question 22 find the percentage of your gold in 22 carat so now if gold की 22 carat या 24 carat दो तरह के चलते हैं तो यह पूशना में find the percentage of your gold in 22 carat gold हमें इसमें percentage निकालने है कितना percent pure gold है इसमें जर 22 carat का जो gold होता है अब आगी दे रखा ही पता होता है if 24 carat gold is 100 percent pure 24 percent है ना ममी पापको पता हुआ आप लोग तभी छोटे हो 24 carat कप होता है 100 percent pure यानि कि इसमों सारा का सारा gold है और कुछ भी mix नहीं है 24 carat दे रखा है 100 percent gold अब यह 22 carat gold का मतलब क्या होता है यह समय लो पहले फिर हमें उसका percentage निकालना है यानि कि 100 में निकालना है तो solution देखो यह तो question रहा अब इसका solution देखो यही समय लो कि 22 carat gold का मतलब यह होता है कि 24 में 22 percent gold है तो क्या लिखोगे इन 20 चलो में लिख देता हूं इन 22 carat gold इसका मतलब यह होता है कि pure gold is pure gold is 22 parts out of 24 24 का होता है 100 percent pure लिखा है 24 is the 100 percent pure नहीं में given हो तो मालूम नची गोल्ड के बारे में इतना तो कि 24 carat का 100 percent सुद्ध गोल्ड जीसे होता है प्योर गोल्ड तो कुछ मिलावत नहीं है और 22 का मतलब 24 का 100 percent होता है तो 22 तो gold part है और तो 2 percent कुछ और है तो pure gold is 22 parts इसमें out of 24 बस इसका मतलब यह है out of 24 parts अगर gold के 24 पीस ले नहीं समयला तो 22 piece pure है और 2 piece उसके duplicate है अगर हम 24 gram gold ले रहे है तो wise gram gold pure है और 2 gram क्या है इं-pure यानि किसमें कुछ मिलावत है तो परसंटेज मेंने कान अब तो समझ में आ गया कि 24 में तो है 24 तो एक में 22 अपन 24 और 100 में 100 से multiple तो percentage of your gold क्या होगी देखो हंड्रेट में sorry 24 में तो है 22 उनिटेज में तो वन में कितना होगा 22 अपन 24 परसंटेज कलता है 100 में या आप उनिटेज से ले सकते होगी 24 में gold की amount कितनी प्योर gold इस 22 parts तो वन में 22 अपन 4 और 100 में यह बस solve कुर लगी यह आप का अंसर आ जाएगा 4 6 solve करते है 4 6 जा 4 से यह 25 पर cancel और cancel यहाँ 2 से जाएगा 2 3 जा 2 बन जाते कितना आ गया 11 5 जा 55 11 जा 22 5 27 अपन 3 percent 275 अपन 3 percent pure gold हो गया तो डवाइट करें 3 9 जा 27 3 बन जा 3 कितना बजा 2 तो आंसर हो गया 22 केरेट गोल्ड कितना प्यार हुआ इतना प्यार हुआ 91 होल 2 बाइ 3 percent तो लिग सकते हो so 22 केरेट गोल्ड is 19 होल 2 बाइ 3 percent pure समय आ गया 24 परसेंट जो 24 केरेट का गोल्ड होता है वो 100 परसेंट सुद्ध होता है 22 केरेट का पूछा कितना प्यार है 22 केरेट को कैसे करेंगे 24 में 100 परसेंट है और 22 यानकी 22 परस क्या है 24 में से तो 100 में निकालना है तो 1 में कितना होगा 24 में ऐसी देखो यहां संजाएता हो लगसी 24 में तो कितना पार्स प्यार है 22 एक में कितना होगा 22 अपन 24 हंड़ेट का मस्क्लाब हंड़ेट से मल्टिपल होई तो करा हम नहीं यह को 22 इन्टु हंड़ेट अपन 24 डारे लिग दिया वस तो इस दा आंसर ओके नाव लास्ट कोशन इंड़ेट कोशन इस दा सेली ओफ एन ओफिसर इस इंक्रीज वाई 25 परसेंट कुछ सेली थी उसकी सेली को 25 परसेंट इंक्रीज कर दिया अगा 100 डुपीज थी तो बढ़कर कितने हो गई 125 परसेंट कर दें जिससे कि उसकी सेली पहले सेली के एक्वल हो जाए पहली से तो मालो ओरिजिनल मतला बढ़ने से पहले जो थी तो 100 डुपीज मालो अब इसमें कितने परसेंटेज इंक्रीज हुए 25 परसेंट इंक्रीज इंक्रीज इन शेलरी 25 परसेंट हंडड मालने का यह फाइंदा होता है तो बढ़ने का 25 परसेंट क्या हो जाएगा तो अब न्यू सेली कितने होई करना हैं तो कितने रुपए कम परें पहले किती दी सो बढ़कर होगी 125 कितने रुपए कम कर दें इसमें कि उसकी सेली ओरिजनल सेली के कल हो जाए तो 25 कम कर दें है ना अभी तो 100 हो जाएगा तो ठार ना स्थे में ही लेखो ओरृषणीस था देंखते कुंगतर्य क्यों एकछी कि बात आ तो रडेक्षन कितना होगा 10 45 रुपए हो पहले 500 ृतियस इतने रुपए कम करो 2 25 रुपीज का डरेंब घंडेंग से ढस्रेंग पड़ें पर्सेंटैस बेरikt Shortly पूछी है तो बस अपतो निकाल होगे तो reduction in percentage क्या होगा reduction in percentage क्या होता है reduction into 100 अपको कितने में कम कर रहे हैं 125 में कर रहे हैं 125 में कर रहे हैं solve कर लो 25 बन जा 25 फाइब जा 5 से कितने 20 times यानि कि sale को 20 परसंट अगर हम कम कर दें तो officer की जो sale थी original sale के equal हो जाएगी तो बस लिख दो hence the required hence the required reduction is hence the required is 20 परसंट यानि कि बढ़ने के बाद उसकी sale का 20 परसंट अगर कम कर दें तो पहले के एककोल sale हो जाएगी मैं इसका answer check कर देता हूं आपको देखो 100 परसंट परसंट थी original यह तो question पूरा हो गया बढ़कर हो गई 125 परसंट परसंट बढ़ा आगर हम इसका 20 परसंट निकालें जरह निकालो यह तो होगा 125 इंटू 20 अपोन 120 बढ़ने 25 सा 5 से 25 25 कम करो क्या गया है यह हमारा answer सही है तो यह exercise 10 एय आज complete हो गई है और मुझे उम्मीदा आपको बहुत मजाया होगा इस exercise करने में और बहुत अच्छे से समझ में भी आई होगी तो इसको आप फिर पर कर लिजिए अगर आप लोग पहली वार वीडियो देख रहे हूं पहल आपकी मिस ना हो, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा, और इस वीडियो अपने दोस्तों को भी सेयर करिए, क्योंकि आजकल सब इसकूल भी बनना है, कोचिंग भी सब बनना है, और मैं तुम लोगों को प्रॉब्लम हाती है, तो आपके दोस्तों इस वीडियो का फायदा उठा सके हैं, आपके जो भी कोई डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो, वो आप कमेंट वक्स हम कमेंट करिए, आपको चिंदा करने ही कोई रूत नहीं, मैं आपके साथ हूं हमेशा, जो भी आपके डाउट होंगे, मैं आपके डाउट को क्लियर करूँ हूं, ओके, थेंक्यू, वेव नाइस दे,